जब भी pavbhaji बनाने की बात आती है तो सबसे पहले याद आती है, अरे घंटों इसे मैश करना पड़ेगा, तब जाके वो कोई टेस्ट आएगा। लेकिन आज ऐसे ट्रिक से pavbhaji बनेगी जो 10 मिनट में आप ऐसी एकदम चटाकेदार मार्केट जैसी भाजी बना लेंगे और साथ में पाव कितने नरम सिकेंगे उसकी भी ट्रिक बताऊंगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा। तो hello friends, yummy food and recipes में आपका स्वागत है, जहां बनती है हेल्दी एंड डिलीशियस रेसिपी। तो देखिए, ये मैंने सब्जियां ली हैं, चार आलू, चार टमाटर, दो गाजर, एक फूलगोभी, एक शिमला मिर्च, तीन प्याज, सात आठ कलियाँ लहसुन की, दो हरी मिर्च और एक टुकड़ा अदरक का। इन सभी सब्जियों को पहले हम काट करके रख लेंगे। तो अब देखिए, अब शुरू करते हैं बनाना। तो मैंने गैस पर चढ़ा दी है कढ़ाई और कढ़ाई को रख दिया है गरम होने के लिए। तब तक सारी सब्जियों को धो करके मैंने काट लिया है। सबसे पहले जो आलू, गोभी, गाजर और सब शिमला मिर्च है, इनको मैंने काट कर अलग रख लिया है। तो ये देखिए, मैंने सिर्फ कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल का डाला है और तेल को गर्म होने के लिए छोड़ दिया है। जब तेल एकदम अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें मैंने बिल्कुल हल्का सा जीरा डाला है और बिल्कुल हल्की सी राई, लगभग एक चुटकी के लगभग राई और वन फोर्थ टीस्पून जीरा। जब ये पक जाएगा तो मैं डालूंगी इसमें एक टमाटर। जो मैंने चार टमाटर लिए थे उसमें से सिर्फ एक टमाटर मैंने काट करके डाला है। और एक टमाटर को डालने के बाद इसमें थोड़े से मसाले, बिल्कुल हल्के से आधी चम्मच के लगभग लाल मिर्च, वन फोर टी स्पून सॉरी आधी चम्मच हल्दी, वन फोर टी स्पून लाल मिर्च और आधी टीस्पून मैंने डाली है कश्मीरी लाल मिर्च। इन सबको डाल करके और साथ में एक चम्मच pavbhaji masala डाल दिया है। इन मसालों को डाल के एक बार अच्छे से बिल्कुल लो फ्लेम पर हम हल्का सा मिला लेंगे इसमें कि ताकि टमाटर में मसाले पक जाएं। मसालों को हल्का सा भूनने के बाद, लगभग तीस सेकंड भूनने के बाद मैंने इसमें सब्जियां डाली है। सब्जी मैंने फूलगोभी, गाजर और साथ में डाल दिए हैं आलू। ये सब्जियां डाल करके एक बार हम इन सबको अच्छे से स्टर कर लेंगे, अच्छे से चला लेंगे ताकि जो मसाला है ना वो जले नहीं और सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो जाए। इतना ही हमें चलाना है अभी। और साथ में अब मैं डाल दे रही हूँ मटर। लगभग एक कटोरी के लगभग मैंने मटर लिए हैं। ये नॉर्मल मटर है, अगर फ्रोजन मटर हो तो आप अभी ना डालें, बल्कि जब ये सब्जियाँ पक जाएं उसके बाद डालें। मैंने कच्चे ताज़े मटर लिए हैं, वो मटर डाल करके अभी मैं एक बार चला दिया है मैंने। और इसमें डाल दिया है नमक। सब्जियों की क्वांटिटी के हिसाब से नमक डाल दिया है, आप भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिए। नमक की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा कर सकते हैं। और एक बार अच्छे से स्टर कर दीजिए। अभी हमें इसे भूनना नहीं है, बस केवल इसमें मसाले मिलाने हैं और बिल्कुल थोड़ा सा, लगभग आधे ग्लास के लगभग ही पानी डालना है। पानी डालने से क्या होगा, सब्जियां अच्छे से पकेगी। बस हमें इतना ही बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल करके गैस की फ्लेम को तेज़ कर देना है और इसमें एक उबाल ले आना है। और उसके बाद ये सारी सब्जियों को हम डाल देंगे कुकर में। pressure cooker में डालने से सब्जियां तुरंत पक जाएगी। और कुकर का ढक्कन लगा करके तीन सीटी हम तेज़ आंच पर इसमें लगा लेंगे।
ये देखिए सीटी आनी शुरू हो गई है। इस तरह से अब हम इस तरह की तीन सीटियाँ लगाएँगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और कुकर की सीटी को पूरे निकलने तक ठंडा होने देंगे। तो आप देख सकते हैं सीटी बिल्कुल निकल चुकी है, एकदम भाप इसमें से निकल चुकी है, मतलब हम कुकर का लिड खुल जाएगा। तो कुकर का लिड खुलने के बाद आप देख सकते हैं सब्जियाँ बिल्कुल अच्छे से पक चुकी हैं। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ इसमें अब क्या करना है। तो एक बार हम इन सब्जियों को अच्छे से चला लिया है मैंने स्पैचुला से और अब मैं ले रही हूँ पोटैटो मैसर। पोटैटो मैसर से अब हम इन सभी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए उबलने के बाद क्या है ना, सब्जियाँ तुरंत मैश हो जाती है, इसे ज़्यादा समय नहीं लगेगा और गरम गरम है इसलिए भी सब्जियाँ तुरंत मैश हो जाएगी। तो इसे लगभग दो से तीन मिनट तक हम मैश कर देंगे ताकि जितने भी सब्जियाँ हैं वो सारी अच्छे से मिक्स हो जाएँ। सारी एकदम बिल्कुल हमें अच्छे से दबाते हुए मिक्स कर देनी है। तो ये देखिए सारी सब्जियाँ तुरंत मिक्स हो गई, मैश हो गई अच्छे से। अब इसे एक साइड रख देते हैं और गैस पर मैंने वापस से कढ़ाई चढ़ा दी है। उसी कढ़ाई में अब हम डालेंगे सरसों का ही तेल डालेंगे। आज सरसों के तेल में हम pavbhaji बनाएंगे और देखिएगा कितनी टेस्टी pavbhaji बनती है। मतलब कोई कहना नहीं है कि इसमें हम रिफाइन ऑयल डालेंगे तो ही अच्छी बनेगी। सरसों के तेल में एक चटपटा स्वाद आता है। तो दो बड़े चम्मच मैंने सरसों का तेल डाल दिया है। तेल गर्म होने पे बिल्कुल हल्का सा जीरा इसमें डाला है और अब मैं डाल रही हूँ उसमें जो लहसुन की सात आठ कलियाँ थी उसे बारीक चॉप कर लिया है। साथ में दो हरी मिर्चों को भी बारीक चॉप करके डाल दिया है और अदरक को अच्छे से घिस करके डाल दिया है। इन सभी को चल डाल करके एक बार हल्का सा स्टर्फ कर लेंगे ताकि ये मस जो हमने डाली लहसुन का कच्चा फ्लेवर निकल जाए। और अब मैं डाल रही हूँ उसमें प्याज, जो हमने तीन प्याज लिए थे उसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। एकदम बारीक बारीक चॉप करके इसे डाल करके एक बार हल्का सा सिर्फ आधा मिनट के लिए पका लूँगी ताकि इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए। बस इतना ही हमें इसे पकाना है अभी। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें बिल्कुल थोड़ी सी पत्ती प्याज, ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। साथ में ये एक शिमला मिर्च को भी मैंने बारीक करके डाल दिया है। और अब इसे डाल करके हम दो से तीन मिनट तक हम इसे पकाएंगे। दो से तीन मिनट तक हम इसे तेज़ आंच पर ही पकाएंगे क्योंकि शिमला मिर्च तुरंत पक जाती है। शिमला मिर्च को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। बस अब हम इसे भूनना है तो हल्का सा हम इसे भूनेंगे, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं करना। हल्का कलर जब चेंज हो जाए तो देखिए बीच में ऐसे हम स्पेस बना देंगे और उस स्पेस में अब मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच बटर का। बटर से भाजी में टेस्ट आता है। बटर में ही हम मसाले फ्राई करते हैं जिससे क्या है कि उसमें एक अच्छा सा टेस्ट आ जाए। चूँकि बटर में नमक होता है इसलिए नमक हम अभी कम ही डालेंगे। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच pavbhaji masala. ये मैंने घर पर तैयार किया हुआ मसाला डाला है, आप रेडीमेड भी डाल सकते हैं। मैं घर पर तैयार किए हुए मसाले की रेसिपी डालूंगी, आप उसे फॉलो करिएगा, बहुत अच्छी बनती बनता है ये मसाला। और साथ में डाल दिया है मैंने आधी चम्मच के लगभग कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च देने से इसमें कलर भी बहुत अच्छा आता है। और साथ में अब मैं इसे अच्छे से भून ले रही हूँ। देखिए दबाते हुए मैं इसे भून रही हूँ ताकि सारे मसाले प्याज इसमें मिक्स हो जाए। तो ये देखिए हल्का सा भूनने के बाद लगभग एक से दो मिनट मैंने लो फ्लेम पर ही इसे भूना है। और अब मैं डाल रही हूँ बिल्कुल थोड़ी सी कसूरी मेथी।
कसूरी मेथी डालने से pavbhaji में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें टमाटर। मैंने दो बड़े टमाटर को बारीक का एकदम चॉप कर लिया है। मैसर में मैंने चॉप किया है और इसे चॉप करके डाला है ताकि टमाटर जल्दी से गल जाए। अगर हम इसे मोटा मोटा डालेंगे तो हमें इसे थोड़ा ज़्यादा इसे चलाना पड़ेगा। और अब पटेटो मैसर से ही इस मसाले को भी हम मैश कर लेंगे ताकि जो भी अगर खड़े कुछ भी रहे तो वो सारा इसमें अच्छे से मैश हो जाए। pavbhaji में सबसे बड़ा चीज़ होता है इसे मैश करना। तो जब हम इसे पका लेते हैं ना तो इसे मैश करना बहुत आसान हो जाता है। तो ये देखिए ये हो गया है मैश। और अब मैं डाल रही हूँ सिर्फ इसके मसाले के हिसाब से नमक, क्योंकि मैंने सब्जियों में ऑलरेडी नमक डाल दिया था। तो मसाले के हिसाब से नमक डाल करके देखिए तेल भी साइड से बिल्कुल अलग हो चुका है। तो उस टाइम पर ये भाजी जो मैंने पहले मैश करके रखी थी वो सारी भाजी इसमें डाल दूँगी और अब हम इसे अच्छे से मसाले में मिलाते हुए चलाएंगे। तो देखिए मैंने पटेटो मैसर से ही इसे सारा जो भी हम कर रहे हैं ना मैसर से ही कर रहे हैं। तो मैसर से एक काम ये हो जा रहा है कि हमारी सब्ज़ी मिक्स भी हो जा रही है और साथ में मैश भी होती जा रही है। और थोड़ा सा धनिया पत्ता भी डाल दूँगी साथ में और लगभग दो से तीन मिनट तक हम इसे पकाएंगे ताकि मसालों का फ्लेवर सारी सब्जी में अच्छे से आ जाए। तो बस इसे मैश करते हुए हम चलाते रहेंगे और इसे पकाते रहेंगे। आंच को बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर रखें क्योंकि तेज़ आंच पर क्या पानी जल्दी सूख जाएगा और सब्जियां हमारी जलने लगेगी। तो मीडियम फ्लेम पर ही इसे बनाएं। और इस टाइम देखिए अभी अच्छे से पक चुकी हैं, बिल्कुल अच्छा सा इसमें कलर भी आ चुका है। तो अब हमारी बारी इसमें आती है थोड़ा सा पानी डालने की। तो ये जो मैंने टॉप में निकाला था उसी टॉप में पानी डाल करके मैंने इसमें डाल दिया। ये पॉट से में जो सब्जी लगी हुई थी ना वो भी इसके साथ ही इसमें चली गई। तो अब पानी आप डाल करके इतना पानी आप डालिए कि जितनी कि आपको इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए। पतला और गाढ़ा आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसमें किस हिसाब से पानी डालते हैं। तो अभी मुझे गाढ़ी लग रही थी तो मैंने थोड़ा सा पानी और डाला है, लगभग आधे गिलास के लगभग सारा पानी डाला है। और अब इसे हम स्पैचुला की हेल्प से अच्छे से मिलाएंगे और उबलने देंगे। देखिए उबलने के बाद इसमें कलर भी अच्छा आ गया है और टेक्सचर भी कितना अच्छा आया है। देखिए आप देख सकते हैं कितनी जल्दी ये भाजी बन चुकी, सिर्फ दस मिनट में भाजी रेडी हो जाएगी। और अब इसमें एक मेन चीज़ बाकी है तड़का लगाने की, जिससे जो मार्केट में जो कलर आता है ना वो इसी से आता है। तो इस टाइम मैंने एक तड़का पैन चढ़ा दिया है और तड़का पैन में मैंने डाल दिया है एक चम्मच के लगभग बटर। बटर को अच्छे से पहले पिघलने देंगे। देखिए आप देख सकते हैं बटर बिल्कुल पिघल चुका है। और इस समय अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर हम इसे बटर में अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ में ही डाल देंगे इसमें थोड़ा सा पानी। पानी डालने से क्या होगा, बटर जलेगा नहीं और इसका जो रंग जो रहेगा वो ऊपर की ओर तैरता हुआ दिखता रहेगा। हर समय भाजी हमारी लाल ही दिखेगी।
तो अब हम इसमें सबसे पहले क्या कर रहे हैं, आधा तड़का आधा तड़का हम कढ़ाई में डाल दे रहे हैं, जो कि जब हम इसे सर्व करें ना तो ये ऊपर से दिखे, और जब हम सर्व करेंगे तो इसे भी हम थोड़ा सा ऊपर से इस तड़के को डाल देंगे, जो अलग से कलर इसमें दिखता रहेगा। ये तड़का आप डालेंगे तो इसका कलर बहुत अच्छा आएगा और बटर से टेस्ट भी इसमें बहुत अच्छा आएगा। तो आप देख सकते हैं भाजी देखिए कैसे कढ़ाई छोड़ रही है। तो अब चलिए पाव की तैयारी करते हैं। तो तवा पर मैंने पहले तवा गरम करने के लिए चढ़ा दिया था और उस पर डाल दिया थोड़ा बटर, लगभग आधे चम्मच के लगभग बटर डाला है और थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा वन फोर टीस्पून pavbhaji masala और साथ में थोड़ी सी धनिया पत्ती, ये डाल करके एक बार हम चारों तरफ इसको अच्छे से तवे पर फैला देंगे। और अब मैंने दो पाव लिए हैं और दो पाव को डाल करके इस पर अच्छे से इसको मिला दिया है ताकि सारा मसाला इसमें चिपक जाए और बटर भी है वो अच्छे से इसमें एब्जॉर्ब हो जाए। और अब हम ऊपर की ओर साइड भी बटर लगा लेंगे। दोनों तरफ से बटर लगाकर हम इसे दोनों तरफ से अच्छे से लाल लाल हम सेक लेंगे। इससे क्या होगा कि जब हम इस तरह से दबा करके पाव को सेकते हैं ना तो ये दोनों तरफ से सॉफ्ट भी हो जाते हैं और अच्छे से सिकते भी हैं। आप देख सकते हैं मसाला देखिए कितनी अच्छी से इसमें चिपक गया है और कलर भी कितना अच्छा आया है। तो ये देखिए इस पर नहीं थी तो मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती इस पर भी लगा दी है। तो ये देखिए हमारे पाव को इस तरह से मैं दबाते हुए सेक लेती हूँ और हमारे पाव बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो अब करते हैं प्लेट सर्व। तो इसके लिए मैंने एक प्लेट ली है और एक प्लेट में एक बाउल में मैंने डाल दिया है प्याज और एक में डाली है भाजी। और देखिए भाजी के ऊपर भी मैंने हल्का सा तड़का डाल दिया है तो कलर कितना अच्छा है। और इसके ऊपर अब थोड़ी सी धनिया पत्ती और थोड़े से बटर से मैं इसे गार्निश कर रही हूँ, जो देखने में बिल्कुल मार्केट जैसा लगेगा और खाने में तो टेस्ट का कहना ही क्या। और प्याज में भी हम और साथ में हम रख देते हैं पाव, जो हमने पाव सेक करके रखे थे ना, बिल्कुल लाल लाल मैंने सेके हैं। इसे आप थोड़ा कम और ज़्यादा अपने हिसाब से सेक लीजिए। साथ में प्याज में थोड़ा मसाला डाल देते हैं, काली मिर्च और थोड़ा सा काला नमक। इसे डालने से प्याज में भी टेस्ट आ जाएगा। साथ में एक नींबू की स्लाइस और दो हरी मिर्ची भी रख सकते। तो इससे क्या है कि ये pavbhaji देखने में बिल्कुल मार्केट जैसी ही लगेगी और खाने में टेस्ट तो मार्केट से भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। साथ में कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी। और साथ में अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलिए, सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि आपको नई नोटिफिकेशन तुरंत ही मिल।